इस ठंड के मौसम में कुछ न कुछ गर्मा गर्म खाने का मन करता ही है। तो आज हम ताज़े हरे मटर की एकदम नई रेसिपी लेके आए हैं, जो एकदम सुपर करारी टेस्टी पकौड़ा है, जो बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। तो आइए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं। हाय, मैं स्वस्ति स्वागत करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे। तो ताज़े हरे मटर का पकौड़ा बनाने के लिए हम ताज़ा मटर एक कप ले लेंगे और इसमें दो हरी मिर्च डाल देंगे। उसके बाद एक पूरा लहसुन का छिलका हटा के उसको डाल देंगे और अदरक एक इंच काट के डाल देंगे। जीरा आधा चम्मच डाल देंगे और उसके बाद इसको दरदरा पीस लेंगे। तो ये देखिए, ये रेडी हो चुका है। अब इसको एक बर्तन में निकाल लेंगे और उसके बाद जितना मटर था सेम उतना ही प्याज बारीक कटा हुआ ले लेंगे और उसके बाद इसमें मैदा एक चम्मच डाल देंगे और कॉर्नफ्लोर दो चम्मच। उसके बाद इसमें बेसन भी दो चम्मच डाल देंगे। धनिया पाउडर आधा चम्मच, गरम मसाला चौथाई चम्मच, रेड चिली पाउडर आधा चम्मच, काली मिर्च पाउडर चौथाई चम्मच और हल्दी पाउडर आधा चम्मच ले लेंगे। उसके बाद नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार ले लीजिएगा। अब ये सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पहले इसको मिक्स करेंगे, उसके बाद पानी की जब ज़रूरत होगा तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए, इसमें एकदम थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको अच्छे से मिलाएँगे। थोड़ा सा पानी और डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और उसके बाद तेल गरम होने के लिए कढ़ाई में डाल देंगे। तो अब तेल गरम हो चुका है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा ऐसे उठाएँगे हाथ से और थोड़ा सा उंगली से इसको प्रेस करेंगे और उसके बाद कढ़ाई में डाल देंगे। आपको छोटा बड़ा जिस टाइप का पकौड़ा बनाना हो आप उस टाइप से बना सकते हैं, पर ऐसे पतला पतला बनाने से एकदम क्रिस्पी बनती है और बहुत ही टेस्टी भी लगती है। तो जितना कढ़ाई में आएगा उतना डाल लेंगे। अब इसको थोड़ा सा ब्राउन होने देंगे, उसके बाद दूसरे साइड उलट देंगे। तो ये देखिए, एक साइड थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो चुका है। तो अब इसको दूसरे साइड उलट देंगे और इसको अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने देंगे।
इसको हाई फ्लेम पे नहीं फ्राई करेंगे, इसको मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे ताकि ये अच्छे से रेडी हो जाए और क्रिस्पी भी बने। तो ये देखिए इसका कलर चेंज हो रहा है। अब ये लगभग रेडी हो चुका है। तो अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। और बाकी बचे हुए पकौड़े भी तल लेंगे। तो ये देखिए, ये भी रेडी हो चुका है। अब इसको भी सेम प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये पकौड़ा अब रेडी हो चुका है। अब इसी कढ़ाई में हम चार पांच हरी मिर्ची डालेंगे, बीच से चीरा लगा देंगे और फिर इसी तेल में इसको फ्राई कर लेंगे। गैस बंद कर देंगे, ये तो तेल गरम ही है तो इसमें ये अच्छे से फ्राई हो जाएगा। तो ये देखिए, ये रेडी हो चुका है। अब इसको प्लेट में निकाल लेंगे। और ये ताज़े हरे मटर का पकौड़ा बनके रेडी हो चुका है सर्व करने के लिए। इसको नाश्ता के टाइम हरी चटनी के साथ इसको सर्व कीजिए, बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो ये देखिए, सुपर टेस्टी करारी हरे मटर की पकौड़ा बनके रेडी हो चुका है। आप सब भी इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा और फैमिली और रिश्तेदारों के साथ भी इसको शेयर कीजिएगा। और इसको मेरे कहने पे एक बार ज़रूर बनाइएगा और फिर बताइएगा ये सब आप सबको कैसी लगी। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आप सबने अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल के बटन पर भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबको मिलती रहे। तो आप सबसे फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए रेसिपी के साथ।